हेलो नमस्ते, सत श्री अकाल। मेरा नाम है रोशन भूमियार और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट के दूसरे दिन का पहला सेशन खत्म हो चुका है। टीम इंडिया पहले सेशन में आज का जो खेल हो रहा था दूसरे दिन का, उसमें महज 10 रन पर चार विकेट खो दी, यानी 233 रन से कल इंडिया ने आगे खेलना शुरू किया। रिद्धिमान साहा और रविचंद्रन अश्विन क्रीज पर थे, लेकिन 10 रनों के अंदर अंदर ऑल आउट हो गई टीम इंडिया और 244 रन पर टीम इंडिया ऑल आउट हो गई। लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया ने बल्लेबाजी की दूसरे सेशन के लगभग 20 से 25 ओवर खेला है उन्होंने और दो महत्वपूर्ण विकेट गंवा दिए। दोनों ओपनर ऑस्ट्रेलिया के पवेलियन लौट गए हैं और दोनों ओपनर को पवेलियन लौटने, लौटाने वाले जो गेंदबाज है उनका नाम है जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह ने शानदार गेंदबाजी की है इस सेशन में, लेकिन छोटा सा एक टीम इंडिया को कष्ट छोड़ दिया है जसप्रीत बुमराह नहीं। वो मार्नस लबुशेन का जो कैच था वो अगर पकड़ लेते तो चार चांद लग जाता है इस सेशन में। हमारे साथ नीरज है और नीरज, वो जो कैच है जो मोहम्मद शमी के गेंद पर मार्नस लबुशेन का जो कैच जसप्रीत बुमराह ने गवाया है, ये कितना महंगा पड़ सकता है अगले सेशन में टीम इंडिया के लिए?
लबुशेन जिस हिसाब से खेल रहे हैं, चार चौके मार चुके हैं और जिस हिसाब से अब वो सेट हो रहे हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये जो इनिंग बिल्ड होगी अब स्मिथ और लबुशेन के बीच, तो ये कैच बहुत ही ज़्यादा महंगा पड़ने वाला है, क्योंकि अगला सेशन जो है अब थोड़ी सी बॉल जो है नज़र में आ गई होगी लबुशेन की है अब, और दिन भी जो है थोड़ा सा मतलब अब <clears throat> ढलने के जब वक्त में जा रहा है, अब वहां से थोड़ा सा मेरे हिसाब से अब ऑस्ट्रेलिया के हाथ में थोड़ी सी पकड़ हो सकती है इस कैच के ड्रॉप होने के बाद, क्योंकि लबुशेन जिस तरह से उनका स्टैट्स हमने देखे हैं, पिछले बैक टू बैक हंड्रेड्स मार चुके हैं और जिस तरह से उन्होंने बड़े बड़े बॉलरों को खेला है, तो कहीं भी ये नहीं कि उनका होम ग्राउंड है और उन्हें पता है कि आ, किस वक्त कैसे पिंक बॉल से खेलना, किस हिसाब से कंडीशन अब आएंगी हमारे सामने।
जी। जी। हम्म। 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 पुरानी भी हो रही है गेंद। जी। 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 हम्म हम्म हम्म। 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 नीरज, क्या लगता है आपको 30 से 40 रन और टीम इंडिया अगर बना लेती, वो दो सौ दो सौ चौवालीस पर टीम इंडिया ऑल आउट हो गई, अगर वहां से अगर 270 से 80 रन का अगर स्कोर होता तो टीम इंडिया आपको क्या लगता है और ज्यादा मजबूत स्थिति में होती?
जी। हम्म। अ, बिल्कुल मैं कहना चाहूँगा पासा तो तभी पलट गया था जब रन आउट विराट कोहली हो गए थे।
जी। जी।
रहाणे की एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से वहाँ पे जो एक ड्रामा क्रिएट हो गया था, कहीं ना कहीं इंडिया वहीं से पिछड़ गई थी।
हम्म। हम्म। जी।
और फिर जो हमने स्कोर देखा 244, तो एक एक सेट बैट्समैन के आउट होने का ये एक नतीजा हमको देखने को मिला।
जी। जी, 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 बिल्कुल। तो यहाँ पे अब ऐसा नहीं कि टीम इंडिया पिछड़ गई है, हालांकि इस सेशन में दो महत्वपूर्ण विकेट, करारा झटका, शुरुआती झटका जिसको बोलते हैं, जी, ऑस्ट्रेलिया को मिल गया है।
बिल्कुल। बहुत करार, बहुत ही करारे झटके दिए ऑस्ट्रेलिया को।
अब यहाँ से ये दो बैट्समैन जो सबसे महत्वपूर्ण है ऑस्ट्रेलिया के लिए, मार्नस लबुशेन और स्टीव स्मिथ, अगर अगले सेशन में इन दोनों बल्लेबाजों को टीम इंडिया जल्दी से जल्दी कोशिश करके आउट कर लेती है तो इस टेस्ट मैच में टीम इंडिया का पकड़ और ज्यादा मजबूत हो जाएगा।
जी, आशीष बिल्कुल।
और नीरज, सबसे महत्वपूर्ण होगा कि नेक्स्ट सेशन में जब गेंद पुराना होता है तो क्या जिस तरह से नेदन लॉयन गेंदबाजी कर रहे थे उस तरह से अश्विन कर पाएंगे या नहीं?
हम्म। उस तरह से अश्विन, हाँ, अब अब एक नई चीज हमें देखने को मिलेगी इस मैच में कि आने वाला जो एक सेशन है, जो हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन कह सकते हैं इसे, क्योंकि अश्विन इसमें बॉलिंग कराने आएँगे और यहाँ दोनों राइट हैंडेड बैट्समैन है और दोनों बहुत ही अच्छा खेलते हैं स्पिन को।
जी। हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो ये सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी अश्विन को बन जाती है कि वो मिडिल ओवर में आके बॉलिंग कराए और अपने टीम को ब्रेक थ्रू दिलाएँ।
जी। बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन हो जाएगा।
मोहम्मद शमी और बुमराह तो अच्छा गेंदबाजी कर ही रहे हैं, लेकिन एक तरफ से अश्विन और उमेश यादव को भी अहम भूमिका निभाना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर वो भी ब्रेक थ्रू दिलाते हैं टीम इंडिया को तो बुमराह और शमी पे जो प्रेशर है वो जरूर कम होते देख, देखने को मिलेगा हमको।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
वहीं अश्विन का ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होगा क्योंकि गेंद पुराना हो जाएगा और जिस तरह से लॉयन ने गेंदबाजी की है।
हम्म। बिल्कुल, ड्रिफ्ट जो बॉल को मिलेगी पिच से मिलेगी और उनके हाथ को जो फिंगर जो यूज़ करेंगे वो उनके पास बहुत सारी वेरिएशन है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी।
नेथन लियोन के पास इतनी नहीं थी, फिर भी वो ऑफ़ साइड से स्पिन करा के बहुत तंग करते हैं बैट्समैन को।
बहुत बहुत ज्यादा जी।
तो वैसी अश्विन भी आप आ, कर सकते हैं तंग, उनके पास वेरिएशन है, एक्सपीरियंस है ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग कराने का, तो कहीं ना कहीं ये इंडिया के काम आने वाला है।
जी। हम्म। नाथन लॉयन ने एक महत्वपूर्ण विकेट निकाला था चेतेश्वर पुजारा का। पुजारा 44 रन के स्कोर पर खेल रहे थे और पूरी तरह से सेट थे, लेकिन लॉयन आए और फिर पुजारा को आउट किया और वहां पे भी एक झटका दिया था टीम इंडिया को।
बिल्कुल।
अब देखना दिलचस्प ये हुआ कि अश्विन किस तरह से करते हैं।
हाँ। अब जब स्मिथ और लबुशेन जब सेट हो जाएँगे तब हमें देखने को मिलेगा कि अश्विन यहाँ पे जाके वो ब्रेक थ्रू इंडिया को दिला पाते हैं या नहीं दिला पाते।
जी जी। हम्म। लेकिन मुझे लगता है कि अभी अश्विन को थोड़ा और टाइम लगेगा क्योंकि बुमराह और शमी जिस तरह से गेंदबाजी कर रहे हैं वो वही कंटिन्यू करेंगे और जल्द ही लबुशेन और स्मिथ को आउट कर टीम को बैकफुट पे जरूर धकेलने की कोशिश करेंगे।
बिल्कुल, अभी बहुत अच्छा हो रहा। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल।
टीम ने हालांकि 30-40 रन जरूर कम बनाए हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को जल्द से जल्द समेट कर टीम एक बार दोबारा बल्लेबाजी करने उतरेगी और फिर ज्यादा से ज्यादा लीड देकर टीम को जीतने, विराट कोहली एक बार, और विराट कोहली का ये पहला टेस्ट है, इसके बाद वो नहीं खेलेंगे, तो वो कोशिश करेंगे कि बल्लेबाजी करे और एक शतक जरूर लगाए।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। अपने लास्ट मैच में जो उसके बाद अब वो सीधे शायद यहाँ इंडिया में ही खेलेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ा टूर था, 4 टेस्ट मैच हैं इसके, तीन और बच गए हैं इसके बाद।
जी। जी। हम्म।
तो कहीं ना कहीं विराट कोहली चाहेंगे कि अपने का लास्ट मैच में वो कहीं ना कहीं हंड्रेड मार के जाएं।
जी, और पृथ्वी शॉ पे भी नजर होगी क्योंकि नेक्स्ट अगले इनिंग में पृथ्वी शॉ, इस इनिंग में हमने देखा जीरो पर आउट हुए, काफी आलोचना हो रही है सिलेक्शन को लेकर, काफी आलोचना हो रही है।
बिल्कुल।
पृथ्वी शॉ को आ, काफी लोग आ, सुना रहे हैं कि वो फॉर्म में नहीं है, फिर भी उन्हें टीम में शामिल किया गया। अब उनके लिए भी एक मौका कम है, चुनौती ज्यादा है उनको, अगले इनिंग में स्कोर करना ही होगा, नहीं तो अगले मैच में हो सकता है कि उन्हें बैठा दिया जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि पृथ्वी शॉ का मुझे लगता है क्योंकि बेंच पे बहुत अच्छे-अच्छे प्लेयर बैठे हुए हैं, तो मुझे कहीं न कहीं लगता है कि शुभमन गिल, केएल राहुल इन जैसे बैट्समैनों को मौका देना चाहिए।
जी।
अगर पृथ्वी शॉ अगर हम देखें तो बहुत पहले से वो इतना कुछ कर नहीं पा रहे हैं, इतने टाइम से वो ओपनिंग कर रहे हैं, तो हम उनके बैट से अभी तक एक भी मुझे हंड्रेड देखने को मिला है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
तो ऐसे प्लेयर को रखने का कोई बनता नहीं कि जो आपको कुछ दे ना पाए।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि नहीं आपको केएल राहुल या शुभमन गिल को टेस्ट करना चाहिए।
ऐसे ही हम आपके लिए हर सेशन के बाद एक HIGHLIGHT लेकर आते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो में इतना ही कि आपको भी लगता है कि स्मिथ और लबुशेन को अगर टीम इंडिया जल्दी आउट कर लेती है तो इस मैच में टीम इंडिया की जीत पक्की हो सकती है। नीरज, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है रोशन भूमियार और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स।